चलिए, सो ये कंसेप्ट जो उठा रहा हूँ मैं टाइम एंड वर्क से उठा रहा हूँ, इसको एक क्वेश्चन के थ्रू प्रूफ करूँगा। तो यहाँ पर क्वेश्चन दिया गया है, एक क्वेश्चन है कि X can do a piece of work in 40 days, मतलब X जो है एक काम को, ओके, X जो है एक काम को जो है 40 डेज में कंप्लीट करता है। X एक काम को, X एक काम मतलब वन वर्क लिखते हैं अपन लोग, X एक काम को 40 डेज में कंप्लीट करता है and he works for 8 days, और X जो है 8 दिन के लिए काम करता है। तो इसको पूरा पूरा लिखना बेहतर रहेगा, मैं लिख देता हूँ X can do a piece of work for in 40 days, मतलब X किसी काम को 40 डेज में करता है। He works it for 8 days, he works it for 8 days, ये किसी काम को उस काम को 8 दिन तक करता है, 8 days, and then Y finished, and then Y finished it in how many days, 16 days. Okay, इसके बाद जो है Y उस काम को जो है कितने दिन में, 16 डेज में करता है। ओके, तो कह रहा है कि दोनों लोग मिल करके कितने दिन में ये काम पूरा कर लेंगे, how many days will they together take to complete the work. Okay, how many days, days will they together take to complete the work. अगर दोनों मिलकर के करें उस काम को तो बताइए वो कितना समय लेंगे। तो चलिए आइए इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। कैसे सॉल्व करेंगे देखिए, देखो x अकेले अगर काम करता है तो x को 40 डेज में कितना काम करता है, वन वर्क। X जो है 40 डेज में वन वर्क काम करेगा, तो वन डे में कितना काम किया होगा, वन अपॉन फोर्टी वर्क। तो कितने दिन तक इसने काम किया, 8 दिन तक काम किया है। तो 8 दिन तक काम किया है तो मतलब एट अपॉन फोर्टी वर्क इसने कर लिया, मतलब एट अपॉन फोर्टी मतलब वन बाई फाइव वर्क इसने कंप्लीट कर दिया। ओके, तो इसने one by five work complete किया। अब अगर one by five work complete किया हुआ है तो बाकी बचा हुआ काम कितना होगा, left work equal to complete work होता है कम 1 और 1 माइनस वन अपॉन फाइव मतलब फोर अपॉन फाइव वर्क। ठीक है, तो फोर अपॉन फाइव वर्क जो है, अब फोर अपॉन फाइव वर्क जो है इसने कितने दिन में कर दिया है, 16 डेज में, मतलब 16 डेज में जो बी है वो कित सॉरी वाई है, वाई कितना काम कर दिया है, four upon five. Okay, sixteen days में फोर अपॉन फाइव कर दिया है, तो वन डे में वाई का काम कितना होगा, फोर अपॉन फाइव और डिवाइड बाई सिक्सटीन कर दिया, चार गया, मतलब वन बाई ट्वेंटी। मतलब एक दिन में एक का काम कितना है, वन बाई फोर्टी, और एक दिन में वाई का काम कितना है, वन बाई ट्वेंटी। तो एक दिन में दोनों का काम कितना होगा, okay, together work X and Y for one day. तो एक दिन का दोनों का काम कितना होगा, one upon forty plus one upon twenty. Okay, एक दिन का काम इसमें एलसीएम ले लीजिए तो कितना आ जाएगा फोर्टी, यहाँ पे आएगा वन और ये कितना हो जाएगा टू। ओके, यानी three by forty work, three by forty work है इनका एक दिन का काम, वन डे का। अगर हम चाहते हैं कि ये कंप्लीट वर्क करें, so one day multiply by हमें कितना पढ़ना पड़ेगा, फोर्टी बाई थ्री का मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। एक दिन के लिए हमको इसको फोर्टी बाई थ्री का मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। So three by forty multiply by forty by three equals to कितना हो जाएगा, वन वर्क। मतलब अगर टुगेदर काम करेंगे तो इनको कितने डेज लगेंगे, ये फोर्टी बाई थ्री डेज इनको लगेंगे। ओके, तो फोर्टी बाई थ्री डेज सॉल्व कर लीजिए इसको, फोर्टी बाई थ्री कितना आएगा, so forty divided by three, okay, तीन बार गया और कितना ये थर्टी नाइन वन, मतलब आंसर कितना हुआ thirty one raise to one by three days. अगर ये कंप्लीट उस काम को करना चाहते हैं तो thirty one raise to one by three days इनको लगाने पड़ेंगे।